लोकसभा चुनाव 2024 का चुनावी संग्राम खत्म हो चुका है। अब 4 जून का इंतजार पूरे देश को है, जब लोकसभा चुनाव 2024 का रिजल्ट आएगा। 4 जून को किसकी सत्ता आएगी ये तो अभी कहा नहीं जा सकता, लेकिन Exit Poll भाजपा और एनडीए के पक्ष में है। बीते दिन यानी 1 जून को जैसे ही चुनाव खत्म हुआ और 6:30 बजे सभी टीवी चैनलों ने Exit Poll दिखाने शुरू कर दिया, जिसमें भाजपा और एनडीए को पूर्ण बहुमत मिलता दिख रहा है। Exit Poll के मुताबिक Uttarakhand की 5 सीट भाजपा के खाते में जाती दिख रही हैं। अब पोल सामने आए और बयानबाजी न हो, ऐसा कैसे हो सकता है? कांग्रेस इस Exit Poll को सिरे से नकार रहा है। वहीं एनडीए में शामिल भाजपा 400 सीट का दावा किया है।
सभी एग्जिट पोलों में एनडीए और भाजपा को प्रचंड बहुमत दिखाया गया है और ये Exit Poll उस दिन और आगे बढ़ेंगे जिस दिन 4 जून को रिजल्ट आएगा और जैसे जैसे मतगणना प्रारंभ होगी ये आगे बढ़ते जाएंगे और मोदी जी तीसरी बार प्रचंड जीत के साथ देश के प्रधानमंत्री बनेंगे। ये जीत भारत के मोदी जी के 140 करोड़ परिवारजनों की जीत है, उनकी नीति और नियत की जीत है, गरीब कल्याण सुशासन की जीत है, जो उन्होंने देश के लिए अपना एक एक पल और एक एक क्षण लगाया है, ये उसकी जीत है और ये ऐतिहासिक होगी।
और सिद्ध हो गया है कि भाजपा 370 और एनडीए 400 पार का जो नारा जनता ने लगाया था वो सार्थक सिद्ध होगा। सेवा, सुशासन, गरीब कल्याण की नीति को जनता का जनादेश प्राप्त हुआ है। देश के प्रधानमंत्री नरेंद्र भाई मोदी और एनडीए की पूर्ण बहुमत की सरकार, प्रचंड बहुमत की सरकार इस बार देश के अंदर बनने जा रही है। सारे भ्रष्टाचारी एक हो जाएं, परिवारवाद एक हो जाए, तुष्टिकरण करने वाले एक हो जाएं, कुर्सी के लिए ईमान धर्म को त्यागने वाले एक हो जाएं, तो भी जनता ने अपनी मोहर देश के विकास को के लिए लगाई है। 4 तारीख को परिणाम जो आने वाले हैं वो जातिवाद, परिवारवाद, भ्रष्टाचार, तुष्टिकरण के खिलाफ का परिणाम है। और मैं विश्वासपूर्वक कह सकता हूँ पुनः तीसरी बार इस देश के अंदर प्रधानमंत्री मोदी जी के नेतृत्व में देश अग्रणी विकास की ओर बढ़ेगा, ऐसा हम विश्वासपूर्वक कह सकते हैं।
उधर कांग्रेस के वरिष्ठ नेता और पूर्व मुख्यमंत्री Harish Rawat ने सभी Exit Poll को नकारते हुए कहा कि ये Exit Poll पूरी तरह पूर्व योजना के अनुसार है, इसकी कोई विश्वसनीयता नहीं है।
ये सब एक मकसद बनाया गया है। जो भाजपा ने नैरेटिव बनाया 400 के पार, मोदी जी ने नैरेटिव बनाया 400 के पार, आज से लगभग 4-4.5 महीने पहले, उस नैरेटिव को लीगलिटी प्रदान करने के लिए उसको एक वैधानिकता मिल जाए, स्वीकार्यता मिल जाए, लोगों में ये लगे नहीं यार वो Exit Poll भी जो है यही कह रहे थे कि तो कहीं है, तो उसके लिए सब कुछ करवाया गया है, सब कुछ करवाया गया है। देखिए, ये सब जो है एक बनाई हुई योजना के तहत हो रहा है और हम इस तरीके के किसी भी प्रयास को खारिज करते हैं। 4 तारीख को जो है हम मतगणना में भाग लेंगे, उत्साहपूर्वक भाग लेंगे और देखेंगे क्या स्थितियां हैं। ये लोकतंत्र का सरासर अपमान है। कहीं कोई हवा नहीं, कहीं कोई वो नहीं, कोई भावनात्मक ऐसा प्रश्न नहीं, तो कहाँ से इतनी सीटें मिल जाएंगी?
Exit Poll के आंकड़े आने के बाद भाजपा के कुनबे में खुशी की लहर है, तो वहीं विपक्षी दलों में निराशा साफ देखी जा सकती है। बहरहाल जो भी चुनाव के रिजल्ट आने में अब 40 घंटों से भी कम समय बचा है। ऐसे में सभी के दिलों की धड़कन तेज हो गई है। देहरादून से punjab kesari टीवी के लिए आशीष रमोला की रिपोर्ट।
जनता का।
हमसे जुड़े रहने के लिए हमारे YouTube channel को सब्सक्राइब करें और नई वीडियो की नोटिफिकेशन के लिए बेल आइकॉन को दबाएं। अगर आप ये वीडियो Facebook पर देख रहे हैं तो लाइक ज़रूर करें और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। धन्यवाद।